A very good morning students. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. Today I will teach you English. Now I am going to take up chapter 9 Wooden Bowl. Wooden bowl means लकड़ी का कटोरा। चलिए हम इंट्रोडक्शन रीड करते हैं। Old people are very loving. जो बूढ़े लोग होते हैं वो बहुत लविंग होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं। They love us, वो हमें बहुत प्यार करते हैं। But due to growing old they need our help. लेकिन क्योंकि वो बूढ़े हो रहे होते हैं इसलिए उन्हें हमारी ज़रूरत होती है, उन्हें हमारी मदद की ज़रूरत होती है। So we should love and respect them. इसलिए हमें उनको प्यार देना चाहिए और उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Read this story and know how a little child taught a lesson to his parents. हम ये स्टोरी को रीड करेंगे और जानेंगे कैसे एक छोटे से बच्चे ने अपने पेरेंट्स को एक लेसन सिखाया, एक सबक सिखाया। And provided love and respect to his old grandfather, और अपने ग्रैंडफादर को लव और रिस्पेक्ट दिलाई, उनको प्यार और सम्मान दिलाया। चलिए हम अब हम आगे रीड करेंगे। I remember my grandfather. जो इस चैप्टर के राइटर हैं वो क्या बोल रहे हैं? वो बोल रहे हैं कि मुझे याद है मेरे ग्रैंडफादर के बारे में, मुझे याद है। He was very old and feeble. वो बहुत बूढ़े थे और बहुत कमज़ोर थे। He used a stick to walk. उन्हें एक स्टिक की ज़रूरत होती थी चलने के लिए। समटाइम्स his hand shook. कभी कभी उनके हाथ भी कपकपाते थे, हिलते थे। He would often nod by the fireside and doze off. कभी कभी क्या है, वो जहाँ पर आग जलाते हैं, फायर साइड क्या होता है, आग जहाँ पर आग जलती है, तो वहाँ पर आग जलाते थे, वहीं पर बैठे बैठे थोड़ा सो जाते थे, झपकी ले लेते थे वहीं पर। We lived in a small town in Kashmir. हम एक कश्मीर के एक छोटे से कस्बे में रहते थे। When when grandpa was young, जब हमारे जो ग्रैंडपा हैं वो बहुत यंग थे, जवान थे। He was a very good carpenter. वो बहुत ही अच्छे कारपेंटर थे। कारपेंटर कौन होते हैं? जो लकड़ी का काम करते हैं वो कौन होते हैं? कारपेंटर होते हैं। People would come from Delhi to place their orders. लोग दिल्ली से आते थे उनको ऑर्डर देने के लिए। He used good quality wood. वो एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी यूज़ करते थे वुड की। And people liked his work. और लोग उनका काम को बहुत पसंद करते थे। My father learn to be a good carpenter from him. मेरे फादर ने भी उन्हीं से कारपेंटर का काम सीखा। एंड अर्न वेल, और अच्छा कमाया भी। Soon I too started going to the workshop. फिर धीरे धीरे मैंने भी जाना वहाँ पर शुरू किया। वर्कशॉप क्या होती है? जहाँ पर ये काम होता है, कारखाना जहाँ पर लकड़ी का काम होता है, वो क्या होती है? वर्कशॉप। तो जो छोटा बच्चा है वो उसने भी वहाँ पर जाना शुरू किया।
I could use a hammer, a saw and a plane to shape the wood. तो उसने वहाँ पर क्या क्या यूज़ किया? लकड़ी लकड़ी को काटने, शेप देने के लिए उसने वहाँ पे हैमर, सॉ, प्लेन इन सब का यूज़ किया, हथौड़े वगैरह का, हथौड़े, छैनी वगैरह का इस्तेमाल किया वुड को शेप देने के लिए, लकड़ी को आकार देने के लिए उसने ये सब चीज़ों का यूज़ किया। Every evening we used to sit down for dinner at the table. हम हर शाम को सब साथ में बैठकर डिनर टेबल पर डिनर करते थे। Both my mother and my and father used to get angry with the old man. मेरे मम्मी और पापा दोनों ही बहुत गुस्सा थे मेरे वो जो दादाजी से, ग्रैंडफादर से, उनसे बहुत नाराज़ रहते थे। While eating he sometimes spilled soup on his clothes. खाते समय वो कभी कभी अपने कपड़ों पर सूप गिरा लेते थे। कौन गिरा लेता था? जो ग्रैंडफादर थे वो खाते समय कभी कभी अपने कपड़ों पर सूप गिरा लेते थे। Very often he dropped the spoon. कभी कभी उनके हाथों से स्पून भी गिर जाती थी। One day he dropped his plate on the floor. एक दिन क्या हुआ? एक दिन उन्होंने ज़मीन पर, उनसे, उनके हाथ से ज़मीन पर प्लेट गिर गई। It broke into tiny pieces और वो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट गई। My parents were very angry. मेरे जो मम्मी पापा थे वो बहुत गुस्सा हो गए उन पर। फ्रॉम that day on, उस दिन से my grandfather had to at a side on the floor. उस दिन से क्या हुआ, जो मेरे ग्रैंडफादर थे वो ज़मीन के एक साइड में बैठकर खाने लगे। He ate his meal in wooden bowl. और वो जो खाना खाते थे किसमें खाने लगे? लकड़ी के कटोरे में। I knew that grandpa was sad. मुझे पता था कि जो मेरे ग्रैंडपा हैं वो बहुत बहुत मतलब सैड हैं। Okay, but he did not say anything. लेकिन वो कुछ भी नहीं कहते हैं। वो बहुत सैड हैं लेकिन वो कुछ भी नहीं कहते। आप देख सकते हैं सभी सभी सब लोग टेबल पे बैठे हुए हैं और जो ग्रैंडपा है वो क्या है, एक साइड में ज़मीन पे साइड में बैठ के वुडन बोल में खा रहे हैं। One morning I went into the workshop. एक सुबह मैं अपने कारखाने गया। I was busy all day working on pieces of wood. और मैं पूरा दिन कुछ लकड़ी के काम में बिजी रहा, लकड़ी के पीसेस को कुछ काम करने में बिजी रहा। I did not notice my parents standing beside me. मैंने ये भी ध्यान नहीं दिया कि जो मेरे पेरेंट्स हैं वो मेरे पास में खड़े हुए हैं। What are you making? उस उन्होंने पूछा क्या बना रहे हो? A wooden bowl for you. When you will be old you can eat in it. I replied. फिर मैंने कहा, क्या कहा कि मैं आपके लिए लकड़ी का कटोरा बना रहा हूँ, जब आप बूढ़े हो जाएंगे तो आप उसमें खा सकते हैं।
There were tears in my father's eyes. इससे क्या हुआ, ये सुनकर जो उसके फादर थे, उनके पिता थे, उनकी आंखों में आंसू आ गए। My mother too wiped his wiped tears away. मेरी माँ भी अपने आंसू पोंछने लगी। आफ्टर that, उस दिन के बाद से, my grandfather always sat at the head of the table. जो मेरे ग्रैंडफादर थे वो हमेशा जो हेड की सीट होती है टेबल पर, वहाँ पर बैठने लगे। He was treated with great love and respect. और उनको कैसे ट्रीट करने करा जाने लगा, उनको लव और रिस्पेक्ट उनको दी जाने लगी। ओके, नाउ इसी के साथ हमारा चैप्टर ये एंड होता है। नाउ स्टूडेंट्स, ये भी हमने जो चैप्टर रीड किया है, इससे हमें क्या सीख मिलती है? इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने जो ओल्ड लोग होते हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं, उनकी भी, उनको भी प्यार देना चाहिए, उनकी भी हमें रिस्पेक्ट देनी चाहिए। ओके, नाउ स्टूडेंट्स, ये जो चैप्टर हमने रीड किया है, ये आप अच्छे से चैप्टर को रीड करेंगे और अच्छे से।